नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Job and Career के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल ही गई होगी कि इस बार जो ग्रुप डी का एग्जाम है NSEIT लेने वाला है। पहले ये एग्जाम टीसीएस लेने वाला था, लेकिन अब इसका वेंडर NSEIT को दे दिया गया है। तो इसका एग्जाम जल्द से जल्द होने वाला है, क्योंकि जब वेंडर सेलेक्ट कर लिया गया है तो एग्जाम का प्रक्रिया भी जल्दी शुरू कर दिया जाएगा। इसलिए आप लोग प्रिपरेशन में लग जाइए। और अगर आप लोगों के आज ग्रुप डी से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो हर डाउट को क्लियर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस बार जो एग्जाम है वो NSEIT ले रहा है। तो बहुत से बच्चों का कमेंट आ रहा है, मैसेज उन्होंने किया है कि क्या इस बार इस एग्जाम में धांधली होने वाली है, क्या इस बार एग्जाम सही से हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। सभी के अपने अपने डाउट्स है, बहुत लोगों ने अपने प्रश्न किए हैं। तो आज हम आपके हर डाउट को क्लियर कर देंगे। दोस्तों, NSEIT का जो एग्जाम है, आप जानते हैं, अगर प्रीवियस ईयर आप लोग क्वेश्चन पेपर देखते हैं, इस बार जो है क्वेश्चन पेपर ग्रुप डी का 2018 में जो हुआ था वो टीसीएस ने लिया था, तो उसका लेवल अलग था। लेकिन अगर आप NSEIT के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं उसने जो सेट किए थे उसके क्वेश्चन पेपर देखते हैं तो उसके लेवल काफ़ी लो रहे हैं। इसलिए जो एग्जाम पैटर्न है काफ़ी स्लो हो जाता है, काफ़ी जो ऐसे क्वेश्चन आते हैं जो जिससे आप लोग यूज टू होते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होता है। मोस्टली जो है NSEIT ऐसे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होते हैं उसी में से क्वेश्चन उठा के दे देता है, इसलिए इसकी Cut off High जाने की उम्मीद रहती है, क्योंकि इसके जो क्वेश्चन आसान होते हैं तो हर कोई ज़्यादा से ज़्यादा अटैम्प्ट करने की कोशिश करता है, ज़्यादा से ज़्यादा अटैम्प्ट करता है, इस वजह से Cut off High चली जाती है। लेकिन दोस्तों, ऐसा कोई रीज़न नहीं है कि धांधली होगी इस वजह से Cut off High जाती है। इसमें सबसे अहम रोल यही होता है कि ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स का जो NSEIT है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को डायरेक्टली जो है एग्जाम में देता है। काफ़ी क्वेश्चंस आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से देखने को मिल जाएंगे, इसलिए इसकी Cut off High जाने की उम्मीद रहती है। अगर आप लोगों को इस बार ग्रुप डी में ज़्यादा से ज़्यादा अपना मार्क्स स्कोर करना है तो आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर ज़्यादा ध्यान देना होगा। जो 2018 में ग्रुप डी का एग्जाम हुआ था उसके क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। उससे पहले जो NSEIT ने आरपीएफ कांस्टेबल का जो एग्जाम करवाया था एनए, और जो दोस्तों आप लोग जान सकते हैं कि एसआई का जो एग्जाम हुआ था उसके जो क्वेश्चन है उन्हें कीजिए, एएलपी का जो क्वेश्चन है, और इस बार जो एनटीपीसी का जो प्री हुआ था उसके क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। आप लोगों को काफ़ी क्वेश्चन ऐसे सीधे देखने को मिलेंगे जो इस बार के ग्रुप डी एग्जाम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा लिए जाएंगे। इसलिए आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी है कि जो उस पहले आरपीएफ कांस्टेबल एसआई के पेपर हुए थे उसके हर क्वेश्चन को एकदम घोट कर पी जाइए, एकदम अच्छे से प्रिपरेशन कर लीजिए। उनमें से काफ़ी क्वेश्चन आपको डायरेक्ट मिलने वाले हैं। इसलिए इस बार एग्जाम जो है हार्ड नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आ रहा है तो टीसीएस की तरह टीसीएस पेपर को काफ़ी घुमा देता है, काफ़ी ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिनका लेवल वो काफ़ी ऊंचा कर देता है। लेकिन NSEIT में ऐसा कुछ नहीं होता है। इसमें एग्जाम का जो पैटर्न होता है काफ़ी लो होता है, इसलिए इसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए। कट ऑफ की दोस्तों अगर हम बात करें कि कट ऑफ क्या जाने वाली है, अगर आप लोग देखेंगे कि 2018 में जो उससे पहले जो आरपीएफ का कट ऑफ गया था, आप लोग देख सकते हैं उसमें जो है नॉर्मलाइजेशन की वजह से काफ़ी मार्क्स चले गए थे, क्योंकि उसमें क्वेश्चंस काफ़ी ईजी आए थे तो बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे। सारा जो मैटर है वो क्वेश्चन के लेवल पर डिपेंड करता है और नॉर्मलाइजेशन पर डिपेंड करता है कि नॉर्मलाइजेशन किस अकॉर्डिंग हो रही है। अगर नॉर्मलाइजेशन का लेवल अच्छा हो रहा है, अगर ठीक ठाक नॉर्मलाइजेशन हो गए, 20 से 25 मार्क्स बढ़ रहे हैं, तो आपको पता ही है अपने आप ही Cut off High जाने वाली है। अगर क्वेश्चन पेपर अच्छा आ गया, थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का आ गया, तो कट ऑफ कम हो जाएगी। अदरवाइज अगर क्वेश्चन ईजी लेवल पे आ रहा है तो सभी लोग क्वेश्चन अटेंड करेंगे, और जब सभी क्वेश्चन अटेंड करेंगे तो ऑब्वियस है कि कट ऑफ बढ़ने वाली है। तो इस बारे में कुछ क्लियर नहीं कहा जा सकता अभी कि कट ऑफ क्या जाने वाली है। इसके बारे में हम लोग एनालिसिस करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देख रहे हैं, उसके बेस पर आपको हम जल्दी कट ऑफ बताएंगे कि इस बार इसका कट ऑफ क्या रहने वाला है। तो दोस्तों तैयारी में लगे रहिए, आप लोगों को डिमोटिवेट नहीं होना है। अगर आप लोग अभी डिमोटिवेट हो गए तो आप लोगों को सिलेक्शन से बहुत ही दूरी बन जाएगी, इसलिए आप लोग अपने चयन के लिए एकदम एकाग्रित होकर के पढ़ते रहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। अभी आप लोगों का बहुत ही सुनहरा मौका है। ये एग्जाम दोस्तों अप्रैल मई में जाएगा, अप्रैल मई से पहले इसका एग्जाम होने वाला नहीं है, इसलिए अगर अभी भी आप लोगों ने प्रिपरेशन ढंग से नहीं शुरू की है तो प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए। आपका जो सिलेबस है उसको देखिए, उसको पढ़िए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जो NSEIT ने एग्जाम लिए थे आरपीएफ के, उसको देख करके उसी अकॉर्डिंग पढ़ाई कीजिए। आप लोगों को सिलेक्शन दोस्तों जरूर होगा, मगर अगर आप लोग अच्छे से मेहनत से छः घंटे भी ढंग से पढ़ते हैं और सारे सिलेबस को सॉल्व करते हुए, पूरा सिलेबस को कवर करते हुए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए मॉक टेस्ट देते हैं, तो इस बार आप लोगों को चयन जरूर होगा। दोस्तों डिमोटिवेट नहीं होना है, कोई भी आपको डिमोटिवेट करता है तो उससे परेशान नहीं होना है, अपने आप को मोटिवेटेड रखिए, अंदर से एकदम ऊर्जावान रहिए और पढ़ाई करते रहिए। आप लोगों का सिलेक्शन जरूर होगा। जय हिंद, जय भारत।